अगर आप रेगुलरली न्यूज़ को फॉलो करते हैं तो आपने रिसेंटली सुना होगा कि rupees अपने ऑल टाइम लो को हिट कर चुका है। कई रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग ये भी कहा जा रहा है कि सिचुएशन और भी ख़राब हो सकती है। ऐसी सिचुएशन होने की वजह क्या है और क्यों rupees की वैल्यू 81 रुपये हर डॉलर के अगेंस्ट तक गिर सकती है, यही हम जानेंगे आज के इस वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, study glows में आपका स्वागत है। मैं हूं शशांक पांडे। अभी 16 जुलाई को जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तब भारत का रुपया एक यूएस डॉलर के अगेंस्ट 79 रुपये और बहत्तर पैसे पर खड़ा है, जो कि एक दिन पहले से थोड़ी बेहतर सिचुएशन है। इससे पहले 14 जुलाई को एक यूएस डॉलर के अगेंस्ट भारतीय रुपया 79 रुपये 88 पैसों तक अपने ऑल टाइम लो तक जा चुका था और लोग अनुमान लगा रहे थे कि ये 80 रुपये तक गिर जाएगा। अब ये सब देखकर आपके मन में ये सवाल आना लाजमी है कि रुपए के कमज़ोर होने का आखिर कारण क्या है। रुपए की गिरावट मुख्य रूप से कच्चे तेल की कीमतों में हुई वृद्धि, विदेशों में मजबूत होते डॉलर और लगातार बढ़ते फॉरेन कैपिटल आउटफ्लो के कारण हुई है। इसका कारण चीन में लंबे समय तक चला कोविड नाइन्टीन लॉकडाउन, प्रमुख सेंट्रल बैंकों के मॉनेटरी टाइटनिंग कैंपेन्स और रशिया यूक्रेन वॉर के कारण हुए सप्लाई चेन डिसरप्शंस को माना जा रहा है, जिसने ग्लोबल इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ के आउटलुक को धूमिल किया है और इसके कारण से ही तेज़ी से रुपए का डेप्रिसिएशन हुआ है। अब क्योंकि हम rupees के डेप्रिसिएशन के बेसिक कारणों को जान चुके हैं, तो चलिए उन reasons के बारे में जानते हैं जिसके कारण rupees के नियर फ्यूचर में depreciate होने के और चांसेस बढ़ रहे हैं। Reasons why rupee can depreciate further. Reason number one, stability of rupee. पिछले कुछ दिनों में कई झटके झेलने के बावजूद भी भारतीय रुपया एशिया में काफ़ी स्थिर और सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाली मुद्राओं में से एक रहा है। सुगंधा सचदेवा, जो कि वाइस प्रेसिडेंट हैं कमोडिटीज़ एंड करेंसी रिसर्च की रेलिगार ब्रोकिंग में, वो बताती है कि भारतीय रुपया उन कुछ चुनिंदा करेंसीज में से एक है जो कि स्टेबल है। वो ये भी बताती हैं कि उसमें अभी भी डेप्रिसिएशन का रूम है और इसीलिए वो जल्द ही 81 का आंकड़ा भी छू सकता है। Reason number two, investors choosing safer haven. Russia Ukraine war शुरू होने के बाद से ही इन्वेस्टर्स अमेरिका जैसे सेफ हेवन की ओर ज़्यादा आकर्षित हो रहे हैं। शंखनाथ बंदोपाध्याय, जो कि एक इकोनॉमिस्ट हैं, इन्फोमेरिक्स रेटिंग में वो कहते हैं कि डॉलर की सुप्रीमेसी के कारण अमेरिका को कभी भी डॉलर की रक्षा करने की ज़रूरत नहीं पड़ी थी। बाय डिफ़ॉल्ट अमेरिका निवेशकों के लिए एक स्थिर बाजार तो था ही, लेकिन इस युद्ध के बाद से ये बात और साबित हो गई और इसके बाद से इन्वेस्टर्स सेफ हेवन जैसे अमेरिका में ज़्यादा इन्वेस्ट कर रहे हैं, जिसकी वजह से डॉलर और मजबूत हो रहा है और रुपया कमज़ोर।
Better rate of returns in the USA. हालांकि भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई ने हाल ही में फॉरेन करेंसी इनफ्लो को इंश्योर करने के लिए कई उपाय किए हैं, लेकिन विश्लेषकों और अर्थशास्त्रियों के अनुसार पिछले कुछ वर्षों में भारत को हुए नुकसान की भरपाई में अभी समय लगने वाला है। कहा जा रहा है कि यूएसए के बॉन्ड्स के रिटर्न की दर आज की डेट में किसी भी इंडियन इन्वेस्टमेंट में मिलने वाले रिटर्न्स की दर की तुलना में अधिक रही है और इसके कारण इन्वेस्टर्स भारतीय बाजार में कम निवेश कर रहे हैं। Reason number four, borrowed inflation. कई अर्थशास्त्रियों के अनुसार रशिया यूक्रेन वॉर के कारण इन्फ्लेशन दुनिया भर के देशों पर भारी पड़ रही है, जिससे अधिकांश देशों में करेंसी का डिप्रिसिएशन हो रहा है। भारत के प्रिवेंटिव मेजर्स के बावजूद भारत इसके प्रभाव को महसूस करने वाला है। इसके अलावा रीज़न नंबर फाइव, यूएसए के सेंट्रल बैंक के द्वारा की गई रेट हाइक को भी एक बड़ा रीज़न माना जा रहा है, जिसके कारण भारत की मुद्रा आने वाले समय में और लुढ़क सकती है। और बस आज के लिए बस इतना ही। ये था एंड इस वीडियो का। आशा करता हूँ कि आपको ये छोटा और इन्फॉर्मेटिव सेशन काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आप ऐसे ही और वीडियोस देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और एक्सप्लेन को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। Thank you.